नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चेनल अपनी क्लास में दोस्तों यदि आप राजस्तान बोर्ड कक्षा दस्वी और बार्वी के विद्धारती हैं तो दोस्तों आप सब के लिए यहाँ पे एक बहुत ही बड़ी खुश खबरी है वो आ महिने में नहीं होगी और दोस्तों आपको यहाँ पे इस साल परमोड कर दिया जाएगा ये दोस्तों यहाँ पे आरबी एसी बोर्ड ने कहा है दोस्तों तो इस परकार से आपकी जो दस्वी और बार्वी की प्रिक्षाओं को लेकर जो टेंसन थी वो अब खतम हो चुकी है मुझे पता है कि आप पहले तनाव में थे कि अब पढ़ाई करें या ना करें हमारी पढ़ाई हो निपा रही हैं तो इसलिए बचों को परमोड करना जाएए दोस्तों तो यहाँ पर राजस्तान सरकार ने आपकी बात को मान लिया है और आपको यहाँ पे इस साल बिना पर और साथ ही एक और महामारी आ चुकी है बलेक फंगस नाम से तो इस परकार से दोस्तों साथ जून से राजस्तान के अंदर स्कूल हैं वो नहीं खुलेंगे उसी कागी लिखावा है कि जो बोड के परिक्षारती हैं उनकी जो असमंजस की सिती थी कि हमारी परिक्षाएं होंग तो इसलिए दोस्तों ना तो आपकी जून के अंदर स्कूल हैं खुलेगी और नहीं आपकी जून में बोड परिक्षाएं होगी दोस्तों स्कूल ना खुलने की वज़े क्या है इसकी वज़े है COVID का खत्रा और इसके साथ में दोस्तों COVID की जो तीसरी लेर है उसके भी जल्द आने की सम्मावना है ऐसे में नया सेशन भी अब online कक्षाओं के सारे चलेगा और दोस्तों यहाँ पर जो आपकी बोर्ड प्रिक्षाएं हैं उनमें भी दोस्तों बहुत अधा देरी हो रही है आपको यहाँ पर अगला सेशन है वो भी शुरू करना है आपको अगली वक्षा की पड़ाई है वो भी शुरू करनी है दोस्तों तो इस प्रकार से हमारे माननिय सिक्सा मंतरी गोवें सिंग नोटास राजी ने साप कर दिया है कि जब जून के अंदर स्कूल नहीं खुलेगी तो आपकी दोस्तों बोर्ड परिक्षाएं भी जून में नहीं होने वाली है लेकिन दोस्तों अभी भी आपको पर्मोट करने का आदे से वो जाजी नहीं हुआ है तो इसलिए दोस्तों विधारती कह रहे हैं कि अब किसका इंतजार है जब दोस्तों जून के अंदर परिक्षाएं नहीं होरी तो दोस्तों हमें पर्मोट करो देखिए पर्मोट करो हमको सरकार यानि कि दोस्तों यहापे सभी विधारती सिक्सामंत्री जी को कह रहे हैं कि जब जून के इंदर बोड परिक्षा हैं नहीं होगी तो हमें जल्दी से जल्दी पर्मोट क्यों नहीं कर दिया जाता ताकि दोस्तों हम अगली कक्षा की पड़ाई है वो शुरू कर दें तो आप देख सकते हैं बिना परिक्षा पास करने की मांग है वो अब जोर पकड़ रही है तो देखिए यहापे जो हमारे सिक्सामंत्री हैं वासुदेव देउनानी जो की पहले थे बिजेफी जरकार में तो उन्होंने दोस्तों सिक्सामंत्री जी को पत्र है वो भी लिखाया है उन्होंने काया कि दस्वी बोड के विद्धारती हैं इनको बिना परिक्षा लिया ही पास कर दिया जाए ठीके दोस्तों यह उनकी यहां पे सिक्सामंत्री जी को मांग है आप देख सकते हैं उन्होंने काया कि जिस परकार से सीबी असी ने दस्वी की विद्धारतीयों को परमोट किया है उसी की तर्जबर यहां पे राजस्तान बोड है वो भी फेसला ले दोस्तों तो अब मैं आपको बताता हूँ कि जो राजस्तान बोड की अद्धेक्स हैं डॉक्टर डीपी जरोली जी उन्होंने दोस्तों दस्वी और बार्वी की प्रिक्षाओं को लेकर क्या कुछ कहा है तो आप देख सकते हैं इसमें लिखावा है कि पिछले दिनों बोड अद्धेक्स डॉक्टर डीपी जरोली जी ने सपश्ट कहा था कि वर्तमान में सरकार की पहली प्रात्मिक्ता क्या है कोविड नियंतरन है यानि कि दोस्तों विद्धिहर्थियों की जान बचाना अमरी पहली प्रात्मिक्ता है यदि विद्धार्ती नहीं रहेंगे तो उनकी प्रिक्षाओं का हम क्या करेंगे ऐसे में दोस्तों प्रिक्षाओं को लेकर फिलाल वे कुछ कहने की स्थिति में नहीं है यानि कि दोस्तों यहाँ पर जो हमारे बोड अद्धेक्स हैं और उसी के साथ मैं दोस्तों जो हमारे बोड के अद्धेक्स हैं डॉक्टर डीपी जरौली जी उन्होंने दोस्तों दसुमेर बार में के विद्धार्तियों को अगा किया है कि विद्धार्ती परिक्षाओं के जो आयोजन और निरस्थ होने के लेकर जो खबर चल रही है उसकी अफवाओं पर ध्यान ना दें यानि कि दोस्तों परिक्षा होगी या नहीं होगी इस परकार से जो खबरें चल रही है कि जून में होगी आप उनकी अफ़ाओं पर ध्यान ना दें कोई भी फेक न्यूस ना पड़ें बोर्ड की वेबसेट पर समय समय पर चेक करते रहें ऑनलाइन अत्वा टेलीफोन के जरिए अपने जो टीचर हैं स्कूल के उनसे संपरक करें ठीक है और इसी के नीचे दोस्तों उन्होंने कहा है कि परिक्षाओं की तियारी करना बंद नहीं करें यानि कि दोस्तों से या पर जो विद्धारती हैं दस्वी और बारवी राजस्तान बोर्ड के वो मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ रहे थे कि हम अपनी पड़ाई है वो जारी रखें या फिर नहीं रखें तो दोस्तों आपको बदाना चाहूंगा कि जून के अंदर तो आपकी बोर्ड प पक्ष में ही आएगा तो इस परकार से दोस्तों आप वहों पर ध्यान ना दें और अपनी तयारी है उसे कंटीनू रखें दोस्तों तो इस परकार से यदि आपको मेरी ये जानकरी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों मिलते हैं किसे इनने वीडियो में तब तक लिए जया हिंद जय भरत